प्रधानमंत्री नरेंद्रमोधी वाइट हाउस पहुँचे, अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन और प्रथम महिला जल बाइडन ने उनका स्वागत किया इस मौके पर विदेश मंत्री एस जैशंकर, राष्ट्रियस रक्षा सलाहकार, अजीट दोबाल भी मौजूद रहे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोधी को वाइट हाउस पहुचनी पर गाड़ आफ ओनर दिया गया पेन मसाला समूर ने वाइट हाउस में बॉलिवुट के अलग-अलग गीत काई आपको बता दें कि पिये मोधी के आगमन से पहले ही भारतिय प्रवासी वाइट हाउस के लॉन में चमाथ है और इस दौरान वाइट हाउस मोधी मोधी के नारों से बूश रहा था आपको बॉश रहा था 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 मुझत नग चमाएट हाउस बॉश प्रणिव प्रणिश लाइट सम। बॉश अश्वाष पूपम। नारों से थाले हुए इंडियन-अमेरकश को चक्रत अभी मेरे तथा साज्यों आप सबको नमस्कार सबसे पहले तो मैं राश्पती भाइडन के मित्रता पूर्ण स्वागत और दीर्ग द्रश्टी पूर्ण संबोधन के लिए उनका रदे से बहुत-बहुत आभार वेक्त करता हूँ फ्रेंड्स आज बाइट आउस में सुशांदार स्वागत समारब के एक प्रकार से भारत के 140 करोड देश्वासियों का सन्मान है 140 करोड देश्वासियों का गवरों है यह संमान अमेरिका में रहने वाले चार मिलियन से अधिक भारतिय मुल्क के लोगों का भी संमान है इस संमान के लिए बरास्पति बाइडन और डॉक्टर जील बाइडन का उनके प्रति रिदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं फ्रेंट करिब तीन दसक पहले एक साधारन नागरी के रूप में मैं अमेरिका यात्रा पर आये था और उस समय मैंने वाइट राउस को बार से देखा था प्रधान मंत्री वन्ने के बाद तो मैं स्वयम तो कई बार यहां पर आया हूं लेकिन इतनी बड़ी संख्या में इंडियान अमेरिकन समुदाय के लिए वाइट राउस के द्वार आज पहली बार खोले गए हैं भारतिय समुदाय के लोग अपने टैलेंट कर्मटता और निश्टा से अमेरिका में भारत की शान बढ़ा रहे हैं आप सब हमारे सबंधों की असली ताकत है आज आपको दिएगे सम्मान के लिए मेराजप्रदी बाइडन और डॉक्टर जील बाइडन का रदे से अभिनंदन करता हूं उनका जितना धन्यवाद करो उतना कम है भारत और अमेरिका दोनों के समाच और व्यवस्ताएं लोग तांत्रिक मुल्यों पर आधारी है दोनों देशों के समिधान उसके पहले त्रीन शब्द और जैसा राश्पती बाइडन डैबी जिसका उलेग किया बीज़ पीपल हम दोनों देश अपनी विवीतिता पर गर्व करते हैं हम सर्वजन हिताएं सर्वजन सुखाएं इस मुल्भुत सिध्धान्त में विश्वास रखते हैं पोस्ट कोविड काल में वर्ल्ड ओर्डर एक नया रूप ले रहा है इस कालखंड में भारत और अमेरिका के मित्रता पूरे विश्व के सामर्थ को बढ़ाने में पूरक होगी ग्लोबल गुड के लिए वैश्विक शांती, स्थीर्ता और समृद्ध का लिए दोनों देश साथ मिलकर काम करने के लिए प्रतिवद्ध है हमारी मजबूत स्ट्रेजिक पार्टनर्शिप डेमोक्रेसी की ताकत का स्पष्ट प्रमान है फ्रेंग्स अपसे कुछ ही देर में राश्परणी बाइडन और मैं भारत अमेरिका सम्मंदों और अन्यक शेत्रिय और वैश्विक मुद्धों पर विस्तार से बात्तित करेंगे मुझे भी स्वास है कि हमेशा की तरह आज भी हमारी बात्तित बहुत सकारात्वक और उप्योगी रहेगी आज दो पर को मुझे यूएस कॉंग्रेस को एक बार फिर से सम्मोदित करने का अवसर मिलेगा इस संबान के लिए मैं आपका रुदे से अभारी हूँ मैं यही कामना करता हूँ और 140 करोर भारत वासी भी यही कामना करते हैं कि भारत का तिरंगा और अमेरिका का स्टार एंड स्टाइब हमेशा नई उचाईया छूते रहें राश्पति बाडन डॉक्टर जील बाडन एक बार फिर आपके इस ने भरे निमंतर के लिए आपके घर में जोशी भरे स्वागत और आतित्य सत्कार के लिए मैं आपका और एक सो चालिस करोड हिंदुस्तान वास्यों की तरप से आभार प्रगड करता हूं जै हिंद गड़ ब्लेस अमेरिका बहुत बहुत धन्यवाद कर दो कर Southeast букв कर दो कर दो कर दो कर दो झाल, झाल झाल